For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss a video from Bollywood Spy. अपने फिल्म को एक हफ़ते प्रीपोन कर शारुक ने इस क्लाश को टालने की कोशिश की लेकिन बावजूद इतने कोशिशों के जब हैरी मिट से जल्ड टॉयलेट इक प्रीम कता को टक कर देने में नाकाम रही। अब जब इंडस्ट्री का हर सितारा पैड मान चालेंज लेकर अक्षे की फिल्म पैड मान को प्रमोट कर रहा है तब आमिर के शारुक को इस चालेंज में टैग करने पर सबको लगा था कि शायद शारुक सारे गिले शिक्वे मिटाकर इस चालेंज को पूरा करते हुए पैड man को promote तो दोस्तों इस बारे में आपके क्या राहे हैं हमें अपने विचार बताईए नीचे दिये गई comment section में और ऐसे ही और भी gossips and updates के लिए बने रही है पॉल वुद स्पाई के साथ रुस्तम और मोहंजदारों के box office clash को भला कौन भूल पाया है और अब एक बार फिर अक्षे कुमार और रितिक रोशन की box office पर टकराने की खबर आ रही है बता दे 2.0 एक बार फिर postpone हो सकती है ऐसे में April तो दूर की बात ये फिल्म August की बजाए अब January 2019 में रिलीज हो सकती है दरसल इस science fiction में धेर सारा VFX का काम है जिसके चलते बार बार ये फिल्म दीले हो रही है बता दे पहले ये फिल्म 2017 दिवाली पर ही आने वाली थी फिर January, फिर April, फिर August और अब 2019 जैनवरी की खबरे आ रही है वहीं बता दे 25 जैनवरी को रितिक रोशन की सूपर 30 ने पहले से ही रिलीज डेट लॉक करकी रखी है लेकिन अब अगर अक्षे कुमार जैनवरी में इस grand budget की फिल्म को लेकर आते हैं ऐसे में ये तो तैय है कि वो गंतंत्र दिवस वाली छुटी में ही आएंगे लिहाजा एक बार फिर बॉक्स ओफिस घामासान की उम्मीद की जा रही है मैं हूं मेगा, हमें अपनी राए बताएं और कॉमेंट करें और भी मसालिता टैली और फिल्मी अप्डेट्स के लिए जुड़े रही है बॉलिवुट स्पाई के साथ